हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। एक और नए विज्ञापन की बात करने वाले हैं इस वीडियो में। BAL BHARTI PUBLIC SCHOOL Brij Bihar से यह vacancy है। पिछले वीडियोस आप देखिएगा जहां पर BAL BHARTI PUBLIC SCHOOL Gujarat की vacancy भी आप लोगों को बताई गई। उसके बाद जो है दिल्ली में BAL BHARTI PUBLIC SCHOOL, उसका नोटिफिकेशन कैसे अप्लाई करना है वो सारी चीज़ें हमने डिस्कस की। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के इच्छुक हैं वो अप्लाई कर रहे हैं। अभी जो नया नोटिफिकेशन जारी हुआ है BAL BHARTI PUBLIC SCHOOL Brij Bihar से, इन स्कूल की जो है खास बात क्या रहती है कि salary की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। Central Govt Pay Scale के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपकी salary डिसाइड होती है। जैसे दिल्ली पब्लिक स्कूल है उसी तरीके से हर राज्य में BAL BHARTI PUBLIC SCHOOL है। अभी vacancy ब्रिज बिहार से है, 16 मार्च last date है। पीजीटी, टीजीटी, असिस्टेंट टीचर्स की vacancy है, स्पेशल एजुकेटर टीचर की vacancy है। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन। इससे पहले भी दो वीडियो बनाए जा चुके हैं अलग-अलग राज्यों के BAL BHARTI PUBLIC SCHOOL के। यदि आपने नहीं देखे हैं, आपका सब्जेक्ट है, आप उस राज्य से संबंधित हैं तो बिल्कुल आप लोग आवेदन कर दें। तो BAL BHARTI PUBLIC SCHOOL Brij Bihar, यहाँ पर जो है जैसे ही आप होम पेज पर आते हैं, करियर विद वीवीपीएस आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म सबसे ऊपर मिल जाएगा, इसे आप डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ पर डाउनलोड आपको लिखा मिल रहा है एप्लीकेशन फॉर्म के आगे, ठीक है। अभी जो एप्लीकेशन फॉर्म मिल गया, अब देख लेते हैं कैसे जो है अप्लाई करना है, फिर हम चेक करेंगे कौन से पोस्ट में किस सब्जेक्ट की vacancy है। यहाँ पर जो है पिछले दो वीडियोस में मैंने आपको जो अलग-अलग राज्यों की vacancy बताई है BAL BHARTI PUBLIC SCHOOL में, तो वहां पर कोई फीस नहीं लग रही थी, बट यहाँ पर डिमांड ड्राफ्ट सौ रुपए का जो है बोल रहे हैं कि सौ रुपए का डिमांड ड्राफ्ट आपको बनवाना है। 16 मार्च 2024 last date है। तो सारी चीजें हम लोग देखने वाले हैं नोटिफिकेशन में। उसके बाद जो है हम देख लेते हैं किस पोस्ट में कौन से सब्जेक्ट की vacancy है। अगर आपका सब्जेक्ट है तो बिल्कुल अप्लाई कर दें। PGT chemistry, political science, psychology and physical education teacher की vacancy है। मास्टर डिग्री के साथ में मास्टर डिग्री आपकी सेकंड डिवीजन, यानी कम से कम सेकंड डिवीजन तो हो। साथ में पीजीटी के लिए बीएड भी चाहिए और सीटेट भी क्वालिफाई होना जरूरी है, ठीक है। अब इस नोटिफिकेशन में जो है इन्होंने एक्स्ट्रा चीजें जो है यहाँ पर मांग ली हैं, जैसे कि और हमने जो दो vacancy देखी थी वहां पर सीटेट नहीं मांगा था पीजीटी के लिए, बट यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के पास जो है मास्टर डिग्री के साथ में बीएड भी होना चाहिए और सीटेट क्वालिफाई भी होना चाहिए। अभी यहाँ पर सीटेट paper 1 या paper 2 ऐसा कुछ नहीं लिखा है। टीजीटी बाकी जो है सीटेट paper 2 ही जो है यहाँ पर मांगा जाएगा। टीजीटी में हिंदी की vacancy है, हिंदी के कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर दें। लाइब्रेरियन की vacancy है, पेंटिंग की vacancy है। तो यहाँ पर जो है मास्टर डिग्री आपकी हिंदी में होनी चाहिए टीजीटी के लिए।
और मास्टर डिग्री लाइब्रेरी साइंस में लाइब्रेरियन के लिए होनी चाहिए। मास्टर डिग्री आपकी फाइन आर्ट में पेंटिंग के लिए चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट जो है बीएड और सीटेट paper टू क्वालिफाई मांगा गया है। असिस्टेंट टीचर के लिए जो है इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत, आ, उसके बाद जो है यहाँ पर मैथमेटिक्स, ईवीएस, एसएसटी, साइंस, ठीक है, इन्हीं जो है सब्जेक्ट में जो कैंडिडेट हैं अप्लाई करना चाहते हैं तो असिस्टेंट टीचर के लिए जो है आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए, बीए या बीएससी, और साथ में BEd plus CTET paper one. Special educator की vacancy है, बीएड स्पेशल एजुकेशन में चाहिए और दो साल का जो है डिप्लोमा इन स्पेशल एजुकेशन में होना चाहिए, या फिर पोस्ट ग्रेजुएट अगर आप हैं तो professional diploma in special education में। असिस्टेंट टीचर मॉन्टेसरी के लिए ग्रेजुएट चाहिए और साथ में जो है एनटीटी आपने किया है या ईसीसीई आपके पास डिप्लोमा है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। Age limit and pay scale बिल्कुल यहाँ पर लिख दिया है as per central government norms, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें पीजीटी के टीचर्स के लिए तो मैक्सिमम जो है 40 ईयर जो है यहाँ पर उम्र रहती है। पे स्केल जो है काफी अच्छा यहाँ पर मिलने वाला है। आप सोच सकते हैं कि 70,000, 80,000 पीजीटी के टीचर्स की यहाँ पर आप लोगों को मिलेगी। दिल्ली पब्लिक स्कूल की तरह ही BAL BHARTI PUBLIC SCHOOL में जो है सैलरी रहती है। The application form may be download from school website. ये स्कूल की मेन वेबसाइट का लिंक है, इसे आप जो है स्क्रीनशॉट भी ले लें या फिर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को बिल्कुल प्रोवाइड करवा दूँगी ताकि आप इस पर क्लिक करके और डायरेक्ट मेन वेबसाइट पर आ जाएँगे। और सबसे ऊपर जो है एप्लीकेशन फॉर्म है, इसे डाउनलोड करेंगे, फिल करेंगे। उसके बाद जो है लिखा है duly filled application form must reach the principal of the school at the above mentioned address. आपको जो है बाय पोस्ट भेजना है दस दिन के अंदर, ये आपको ध्यान में रखना है। तो समय से पहले जो है आप लोग अप्लाई कर दें, यानी दस दिन होने का वेट ना करें, उससे पहले ही जो है अप्लाई आपको कर देना चाहिए। अगर आप इच्छुक हैं और गाजियाबाद उत्तर प्रदेश के अगर आप कैंडिडेट हैं तो बिल्कुल आप कर दें। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो कि वीडियो समय पर नहीं देखते हैं और जब टाइम निकल जाता है तो फॉर्म अप्लाई करते हैं, तो उसके बाद कुछ नहीं होता है, क्योंकि जो भी टाइम दिया जाता है उसी पर जो है सारे काम होने चाहिए। जैसे एडवर्टीजमेंट जारी हो गया है तो अब 10 दिन के अंदर आप लोगों को अप्लाई कर ही देना है।
तो वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आप लोगों को समय पर मिल सके तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल बटन को प्रेस करें जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर आप लोगों को मिल जाएगा। अगर बेल बटन को भी प्रेस नहीं करते हैं तो डेली वीडियो चेक करें और जो भी नए विज्ञापन जारी होते हैं तो आप लोगों को सूचना जो है वो बिल्कुल मेरे द्वारा समय पर दी जाती है। बहुत ही रेयर केस में ऐसा होता है कि सूचना जो है वो मुझे थोड़ा सा लेट मिल पाए। बाकी जो है मोस्टली जितनी भी vacancy जारी होती हैं सभी मैं आप लोगों को समय से पहले ही जो है बता देती हूँ वीडियो के माध्यम से, क्योंकि फॉर्म अप्लाई करने में टाइम लगता है। अगर ऑफलाइन मोड में फॉर्म भेजना होता है तो उसमें भी जो है कम से कम तीन या चार दिन तो अदर स्टेट के कैंडिडेट को लग ही जाते हैं। तो इसीलिए वीडियो को जो है रेगुलर देखते रहें। आपकी vacancy अगर आज नहीं है तो बिल्कुल आगे के जो वीडियोस होंगे तो उनमें आप लोगों को आपकी vacancy ज़रूर मिलेगी आपके सब्जेक्ट की। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.